इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं झारखंड के डीजीपी डीके पांडेय सर। सर, हम आपसे सीधी तौर पर जानने की कोशिश करते हैं, पाँच तारीख को जो विपक्ष ने बंद बुलाया है, इसको लेकर सुरक्षा की क्या कुछ व्यवस्था की गई है?
पाँच जुलाई 2018 जो झारखंड का बंद बुलाया गया है, उसमें हम सभी लोगों से आग्रह आग्रह करते हैं, जो भी पार्टियां इसको बंद को बुलाई हैं, कि आप शांतिपूर्ण प्रदर्शन करें। भारतीय संविधान के तहत शांतिपूर्ण प्रदर्शन में किसी तरह का कोई बाधा नहीं है, लेकिन अगर प्रदर्शन हिंसात्मक होता है तो पुलिस उसकी पूरी तैयारी की है और हम उस पर कार्रवाई करेंगे। किसी भी नागरिक को, किसी भी व्यक्ति को ज़बरदस्ती बंद में शामिल नहीं किया जा सकता है। किसी मार्ग को बाधित नहीं किया जा सकता है। किसी भी रेल मार्ग को बाधित नहीं किया जा सकता है। जो सरकारी कार्यालय हैं, जो उनको वहाँ जाने वाले लोगों को रोका नहीं जा सकता है। बैंकों में जाने से आप रोक नहीं सकते हैं। आप हरवा हथियार के साथ प्रदर्शन नहीं कर सकते हैं। इन सारी गतिविधियों पे निगरानी रखने के लिए हमने पूरे राज्य के सभी जिलों में यह निर्देश दिया है कि सारी गतिविधियों का वीडियोग्राफी हो, सभी जगह सीसीटीवी कैमरे संवेदनशील स्थानों पर लगाए जाएं, सभी जगहों पर ड्रोन की तैनाती किया जाए और ऐसा कोई मजमा अगर इस तरह का कोई हरकत करता है, आसन करता है, तोड़फोड़ करता है, तो नेतृत्वकर्ता को पहचान करके उस पर ज़बरदस्त कार्रवाई की जाए। हमारी उम्मीद है कि ये अपील सुन करके सभी लोग शांतिपूर्ण प्रदर्शन करने के लिए उत्सुक होंगे। हमें उम्मीद है कि फोर्स का उपयोग नहीं किया जाएगा और पाँच पाँच जुलाई वाला जो शांतिपूर्ण बंद रहेगा।
सर, सुरक्षा में कौन कौन सी कंपनियां फोर्स की लगाई गई है? राज्य बल के अतिरिक्त और कौन सी कंपनियां लगाई गई?
पूरे राज्य में लगभग सौ कंपनियों का मोबिलाइजेशन किया गया है। उसके अलावा राज्य का अपना जो साठ हज़ार का बल है उसमें मैक्सिमम हम बंदी में लगा रहे हैं। इसके अलावा सीआरपीएफ के जो रैफ की कंपनियां हैं वो डिप्लॉय हो रही हैं। जो राज्य की अपनी रैफ की कंपनियां हैं आठ, वो डिप्लॉय हो रही हैं। लगभग तीन हज़ार होमगार्ड्स विधि व्यवस्था में डिप्लॉय किए जा रहे हैं। जितने भी हमारे पदाधिकारी हैं जो ट्रेनिंग में हैं उनका डिप्लॉयमेंट हम लोगों ने किया है। और सभी जो राइट कंट्रोल की जो पार्टियां हैं उनको इस बंदी के दौरान डिप्लॉय किया गया है। सभी राइट कंट्रोल की पार्टियों में बैनर है, उनके पास लाउड स्पीकर है, उनके पास टीयर गैस की यूनिट्स हैं, राइट इंटरवेंशन व्हीकल्स हैं। हमें उम्मीद है कि इसकी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, बंद शांतिपूर्ण रहेगा।
जितने भी राजनीतिक दल है उनको क्या किसी तरह की नोटिस पहले से दी गई है क्या नहीं?
माननीय उच्च न्यायालय का आदेश है कि कोई भी आदमी ज़बरदस्ती बंदी के लिए किसी को फोर्स नहीं करेगा, पब्लिक प्रॉपर्टी को और प्राइवेट प्रॉपर्टीज को डैमेज नहीं करेगा, सरकारी कार्यालयों को बाधित नहीं करेगा, बैंक के कामकाज को बाधित नहीं करेगा, रेल को बाधित नहीं करेगा। ये करने वाले जो व्यक्ति हैं उनको हम आगाह करते हैं कि अगर आप हिंसात्मक तरीके से, आगजनी के तरीके से बंद को इन्फोर्स करने की कोशिश करेंगे तो हम उसके लिए पूरी तैयार हैं।
सर, जिस तरह से हाल के दिनों में ग्रामीण क्षेत्र में लोगों में देखा गया है, उन पर जो अगर उस तरह का कहीं कुछ होता है तो उस पर काबू पाने के लिए क्या कुछ खास व्यवस्था की गई है?
जो बंद है उस बंद को शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बातों को कहें। वायलेंस का कोई स्थान नहीं है। वायलेंस के लिए पूरी तरह से झारखंड पुलिस उसको रोकने के लिए तैयार है। पुनः हम यह उम्मीद करते हैं कि शांतिपूर्ण तरीके से ये सारी चीज़ें निपटेंगी।
आम लोगों से कुछ अपील, जो जिस तरह से लोग डरते हैं बंदी के दौरान बाहर निकलने से, तो उनसे कुछ पुलिस की तरफ से कोई अपील?
सभी लोगों से आग्रह करते हैं कि आप अपना सामान्य काम काज करें। पुलिस पूरी तरह से तत्पर है असामाजिक तत्वों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए, और यह हमारी कार्रवाई अभी प्रारंभ हो चुकी है। कोई भी एंटी सोशल एलिमेंट राज्य की विधि व्यवस्था को अगर बिगाड़ने की कोशिश करेगा तो पुलिस उस पर सख्त कार्रवाई करेगी।
तो इनका साफ तौर पर कहना है, जो संवैधानिक तरीके से अगर कोई भी विरोध प्रदर्शन करता है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर वो कुछ अलग तरीके से या उपद्रव फैलाते हैं तो उन पर कानूनी कार्रवाई सख्ती से की जाएगी।